आपको मतर फ्राई बनाना बताएंगे उसके लिए हमने कडाई ले ली है अब हम उसमें मटर एड करेंगे हरे मटर एड करेंगे हम 250 ग्राम मटर फ्राई करने की रेसीपी बता रहे हैं अच्छे से हमें पहले से भून लेना है अच्छे से उपर नीचे कड़ते हुए भून लेना है हमने अच्छे से भून लिया है अब हम उसमें टू टी स्पून ऑईल एड करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम उसमें हाफ टी स्पून अद्रक लेसं का पेश्ट एड करेंगे अब हम उसमें पाउ टी स्पून हल्दी एड करेंगे अब हम उसमें हाफ टी स्पून नमक एड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से थोड़ी देर फ्राई कर लेना है मिक्स करकर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम उसमें फ्राई कर लिया है अब हम उसमें वन टी स्पून मिडशी एड़ करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम उसमें हाफ टी स्पून चाट मसाला एड़ करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है हमारा मटर फ्राई रेड़ी हो चुका है अब हम आपको डिश आउट करकर बताते हैं अब हमारा चटपटा मटर फ्राई रेड़ी है आप देख सकते हैं ये कितना शानदार लग रहा है आप भी ट्राई करें ये बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही जल्दी बन जाता है और ये बहुत ही इजी रेसीपी है आप भी ट्राई करें लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए टाकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग आवर वीडियो बाई